विच वन ऑफ फॉलवंगे जा सब्सपेस खुआ अफ गाया अफ फॉल टू आर क्यू और आपको बताना है कि कौन सा इसमें सब्सपेस होगा तो यह सेट यह सेट जो आपको गवेन है तो सब्सपेस होने के लिए वो खुद में एसे वेक्टर इस्पेस होना चाहिए और वेक सेप्ते होना चाहिए यानिक में ज़ीरो ब्लॉंग करना चाहिए अगर मैं किसी अ entonces के बात कर लाइव फॉर एग्ञामपल डबलू तो डबलू में 0 होना चाहिए तो इसमें भी जेरो होना चाहिए तो देरो अगर एक्स की जगाई पुट करेंगे तो यह बहुत जगाए नहीं करेंगे तो हैं और इस Τपर टेस्टिंग करेंगे पहले और और आप्सप्सिंग के बाते हैं इन में जिरो है या नहीं है अक्सर जब भी हम sub space या vector space की बात करते हैं तो अगर वो fail होता है तो दो ही condition पर सबसे ज़्यादा fail होता है most probably क्या तो उसमें zero belong नहीं करता है या scalar multiplication पर वो fail होता है IIT, GEMS, CSIN, NET, GATE जितने भी step के exam होते हैं या इनके parallel exam है उसका main reason यही है कि उसमें जहां भी fail के condition आती है वो scalar multiplication या 0 पर ही वो fail होते है यहाँ पर अगर मैं x, y, z को अगर 0 ले लेता हूँ यानि कि 0 देखते हैं यहाँ पर 0 रखेंगे, यहाँ पर 0 रखेंगे z की जगा 0 रखेंगे तो equal to 3 आएगा तो 0 इसमें नहीं belong करता है तो 0 not belong to this set, suppose करो this set is w यहाँ पर 0 देखिए, यहाँ x और y अगर z 0 रख देते हैं तो यह condition को satisfy करेगा लेकिन अगर मैं minus 1 belongs to r यहाँ पर जो field है, जिस field के बात करी गई है, वो real field ही है जब field means ना करें तो और जो vector space जिस पर define होता है mostly उसी पर field भी होता है तो यहाँ पर अगर मैं minus 1 belongs to r और minus से अगर मैं इस element को x, y, z को multiply करा देता हूँ minus 1 x, y, z तो यहाँ पर आता है minus x, minus y, minus z यहाँ से हमें क्या पता चलता है, अगर इन दोनों का product देखते हैं तो minus x less than equal to 0 और minus y less than equal to 0 यानिकि इसको satisfy नहीं कर रहा है इस condition को यानिकि scalar multiplication यहाँ पर fail हो रहा है scalar multiplication यहाँ पर fail हो रहा है और इसमें 0 ही belong नहीं करता है, अगर मैं x को 0 put करूँ और y 0 है, तो x यहाँ पर minus 1 equal to 0 आ रहा है जो कि यह true नहीं है, not true तो यहाँ पर भी 0 नहीं है, यहाँ पर 0 not belongs to w तो सिर्फ इसमें हैं तो तीन options हमारे discard हो गए है, जो एक बचता है, हो ही इसका sub space होगा बाकि जो sub space test है, जैसे कि 0 belongs करना चाहिए या अगर c v belongs to w करना चाहिए c अगर filled element है, c belongs to filled c belongs to filled, तो c v belongs to w करना चाहिए तो यह तीनो test आप करके देख सकते हैं इस पर तो यह सारे के सारे इसको fulfill करेगा झाहिए झाहिए